MS table me Picture Kaise insert और ऑटोमेटिक Resize करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, मुझे अपने ऑफिस वर्क में प्रोडक्ट्स की डिटेल के साथ-साथ उनकी पिक्चर भी यहाँ पर डालने की जरूरत पड़ती है, तो वो कैसे करते हैं वो देखिए। हम इस पिक्चर वाले कॉलम का इन सेल्स का साइज थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे कुछ ऐसे। आप इसे ऐसे मैन्युअली भी कर सकते हैं, या आप चाहे तो क्या करेंगे, इन तीनों सेल्स को ऐसे सिलेक्ट कर लेंगे, जाएंगे फॉर्मेट पे और यहाँ से रो हाइट या कॉलम विड्थ एडजस्ट कर सकते हैं। मैं रो हाइट कर देता हूँ इनकी 50.5, ओके, और इन सब की साइज अपने आप चेंज हो जाएगी कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो साइज आ गया मेरे पास। अब मुझे पिक्चर इंसर्ट करानी है, उसके लिए आप जाएंगे इंसर्ट टैब पे, क्लिक करेंगे इंसर्ट, यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा पिक्चर्स, पिक्चर्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने पीसी में से अपनी पिक्चर इंसर्ट करा लेंगे। कुछ ऐसे सिलेक्ट करेंगे और उसे कर देंगे यहाँ से इंसर्ट। पिक्चर आपकी Excel Table पर इंसर्ट हो जाएगी, लेकिन इसका साइज काफ़ी बड़ा है तो हमें इसे छोटा करना पड़ेगा। छोटा कैसे करेंगे, ये देखिए पिक्चर्स के कॉर्नर पर ऐसे डॉट्स नजर आ रहे हैं, यहाँ आप क्लिक करेंगे, जब ये डबल एरो हो जाए क्लिक करेंगे माउस से और इसे ऐसे छोटा कर देंगे अपने सेल के अनुसार कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो पिक्चर मेरी यहाँ पर छोटी हो चुकी है, मेरे सेल के अकॉर्डिंग हो चुकी है, ठीक है। लेकिन ये देखिए अपने आप यहाँ पर एडजस्ट नहीं हो रही, बाहर चली जा रही है कभी-कभी, है ना। इसे ऑटोमेटिकली ऐसे एडजस्ट करना हो तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है। आप जैसे कोई पिक्चर इंसर्ट कराते हैं, चाहे वो एक्सेल हो या एम एस वर्ड हो, अलग से हमारी एक फॉर्मेट टैब यहाँ पर ओपन हो जाती है। ये फॉर्मेट टैब आपको एम एस वर्ड में मिलेगी, लगभग सेम है, और उसका लिंक मैं यहाँ पर डाल दूंगा कि इस पूरी टैब में क्या ऑप्शन है और ये कैसे यूज करना है, ठीक है। फिलहाल मैं आपको बताता हूँ ऑटोमेटिक रिसाइज करने के लिए इस पर मैग्नेटिक इफेक्ट एक देना पड़ेगा हमें, जो कि मिलता है अलाइन में। अलाइन पर आप जाएंगे और यहाँ से ऑप्शन मिलेगा आपको स्नैप टू ग्रिड, आप इस पर क्लिक कर देंगे। ये फोटोशॉप में भी हमें मिलता है इफेक्ट, आपको एक्सेल में भी मिल जा रहा है। इससे क्या होगा, अब आप इसे इस सेल में एडजस्ट करेंगे तो ये इस सेल की वॉल के साथ अपने आप ऐसे एडजस्ट हो जाएगा, चिपक जाएगा इससे, ठीक है। तो ये इफेक्ट होता है हमारा स्नैप टू ग्रिड से, ठीक है। तो हमने इसे इस सेल में अच्छे से एडजस्ट कर दिया, ये इस सेल के अंदर है। अब बारी आती है ऑटोमेटिक रिसाइज की, वो कैसे हो। फिलहाल इस पर कोई ऐसा इफेक्ट है नहीं, यानी कि अगर आप इस सेल की हाइट या विड्थ इंक्रीज करेंगे, इसका साइज बढ़ा देंगे, तो हमारी पिक्चर का साइज बड़ा नहीं होगा, पिक्चर का साइज अब भी उतना ही है। हम चाहते हैं कि इस सेल के साथ साथ हमारी पिक्चर का साइज भी इंक्रीज या डिक्रीज हो जाए, तो उसके लिए आपको इस पिक्चर पर राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ ऑप्शन मिलता है हमें साइज एंड प्रॉपर्टीज, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, साइड में एक पैनल ओपन होता है जहां पर आपको ऑप्शन नजर आते हैं इस पिक्चर को फॉर्मेट करने के लिए, और इसकी प्रॉपर्टीज यहाँ आपको नजर आएंगी। इसी पर आपको क्लिक करना है। प्रॉपर्टी पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं जिसमें से आपको फर्स्ट ऑप्शन चूज करना है, move and size with cells. Click करेंगे और इस पैनल को क्लोज कर देंगे, बस और कुछ नहीं करना।
आपकी पिक्चर अब ऑटोमेटिक तरीके से रिसाइज होगी आपके सेल के अकॉर्डिंग। यानी कि अगर आप इस सेल का साइज अब इंक्रीज करते हैं तो आपकी पिक्चर का साइज भी अपने आप इसके अकॉर्डिंग इंक्रीज हो जाएगा। आप इसे छोटा करेंगे तो पिक्चर का साइज भी अपने आप इसके अकॉर्डिंग छोटा हो जाएगा। ऐसे ही आप यहाँ तीनों या जितनी चाहे पिक्चर यहाँ पर इंसर्ट करा सकते हैं। मैं जल्दी से इंसर्ट करा के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ मैंने तीनों पिक्चर इंसर्ट करा ली और तीनों पिक्चर्स की प्रॉपर्टी मैंने यहाँ से चेंज कर दी है, move and size with cell. Close करेंगे तो अब क्या होगा, इन तीनों पिक्चर्स की साइज अपने आप इंक्रीज या डिक्रीज होने चाहिए हमारे सेल के साइज के अकॉर्डिंग। करके देखें, ये देखिए हम इनका साइज ऐसे इंक्रीज कर देते हैं तो हमारी पिक्चर का साइज भी ऐसे इंक्रीज होगा, और अगर हम इनका साइज डिक्रीज करेंगे यानी कि छोटा करेंगे तो हमारी पिक्चर का साइज भी इनके साथ ऑटोमेटिक तरीके से एडजस्ट होता रहेगा, छोटा या बड़ा होता रहेगा। तो ये था तरीका अपनी टेबल में कोई पिक्चर इंसर्ट और उसे ऑटोमेटिक तरीके से रिसाइज करने के लिए। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आपने टेबल में पिक्चर इंसर्ट और ऑटोमेटिक तरीके से रिसाइज करना सीखा। अगर आपको आज की हमारी ये क्लास यानी कि वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए, और अगर आप पढ़ने लिखने के इस सफ़र पर हमारे साथ ऐसे ही बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने सवाल और सजेशंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। जल्द मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक जो सीखा उसकी प्रैक्टिस कीजिए। Bye bye.